Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning, part of Unacademy. कैसे हैं आप लोग? आवाज वगैरह प्रॉपर आ रही है, सब कुछ ओके? <laughs> देखो, आज हम बात करेंगे आपके काम की। आरआरसी group d का एग्जाम डेट आ चुका है और आप इसके लिए जम के तैयारी कर रहे हैं। कुछ बातों का आप ध्यान रखें जो कि आपके लिए फायदेमंद होगा और जो गलती आपने ntpc में की थी वो इसमें नहीं दोहराइएगा। हम आपसे पढ़ाई के रिलेटेड बात करेंगे। हम आपके जो मतलब माइंड मेकअप होना चाहिए, जो मेंटालिटी होना चाहिए इन 60-70 दिनों का, उस पर बात करेंगे और आपको किन बातों पर गौर रखना है इस पर बात करेंगे और किन बातों को अवॉइड करना है इस पर बात करेंगे। ठीक, सबसे पहली बात हम ये कहेंगे कि आपका एग्जाम डेट का इंतजार था और एग्जाम डेट आ चुका है। आप लोग एक बात को गौर कर लीजिए कि अब आपको कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज करने का टाइम नहीं है। स्टूडेंट के लिए कोई भी मौसम नहीं होता है। गर्मी में बहुत गर्मी लगेगा, ठंडा में बहुत ठंडा लगेगा, बरसात में बहुत बारिश होती है, तो there is no weather for students. वो आपको बनाना पड़ेगा खुद से। ना कोई परफेक्ट सिचुएशन होगा आपके पास। हो सकता है आपके मन में ये हो कि हम एकदम शांति से पढ़ें, लेकिन मान लीजिए बगल में शादी है तो आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते हैं। आपको तो उस शादी के, उसका शादी नहीं रोकवा सकते हैं, उसका बाजा गाजा बंद नहीं कर सकते, उसके डीजे को बंद नहीं कर सकते। आपको उसी सिचुएशन में एडजस्ट करना पड़ेगा। तो यहां पर सबसे पहले चीज जो ध्यान में रखना है वो रखना है, आपको किसी भी कीमत पर एक नियमित पढ़ाई करना पड़ेगा। नियमित पढ़ाई, नियमित पढ़ाई का मतलब ये हो गया कि आपको कुछ चीजें छोड़नी पड़ेंगी, कुछ चीजें छोड़नी पड़ेंगी, कुछ चीजें त्यागनी पड़ेंगी। क्योंकि ये जो है, आप इतने दिनों से वेट कर रहे थे, तीन साल से, और अब ये ऐसा मौका दोबारा कब आएगा इसका पता नहीं है। तो कुछ चीजें छोड़नी पड़ेंगी। सबसे पहला है ना कि फालतू का कोई भी काम, फालतू का काम, जैसे फालतू काम हम क्या क्या मानते हैं, सबसे पहला कि खूब घूमना, दूसरा दोस्तों को थोड़ा समय कम दीजिए, दोस्त से मिलना एकदम जरूरी ही जरूरी है नहीं, मतलब दोस्त को थोड़ा सा कम टाइम देंगे हम। जैसे किसी का ऐसा काम है जिसको अवॉइड किया जा सकता है उसको अवॉइड कीजिए। त्यागना क्या पड़ेगा हम बता देते हैं। सबसे पहले आप सोशल मीडिया को त्याग दीजिए। सोशल मीडिया को अगर नहीं त्याग रहे हैं, सोशल मीडिया में हम उन सारे चीजों का आपसे बात कर रहे हैं जिससे आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं।
जिससे आप डिस्ट्रैक्ट होते हैं। जो भी काम आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहा है उसको आप त्याग दीजिए अभी, और नहीं तो फिर दिक्कत में पड़ने वाले हैं आप। मान लीजिए कि आपको यूट्यूब इसलिए देखना जरूरी है क्योंकि क्लास देखना है, यूट्यूब के अलावा आपको ऐसा कुछ नहीं है कि आप कहीं ना कहीं एक्टिव हैं। हाँ, टेलीग्राम, वहां पर आप जो है कंटेंट प्राप्त करते हैं, आप पीडीएफ प्राप्त करते हैं, इन दो चीजों को फॉलो करिए, बाकी हर चीज को अभी त्याग दीजिए, है ना। इसके अलावा आपको जो भी चीज डिस्ट्रैक्ट कर रहा है उसको आपको छोड़ना पड़ेगा। ntpc में कई बच्चों ने बोला सर हमारा एग्जाम का तैयारी तो अच्छा था, अंतिम समय में हम परेशान हो गए, इस वजह से परेशान हो गए। जो भी चीज आपको अवॉइड कर रहा है। और एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है ये है कि फालतू क्वेश्चंस, फालतू क्वेश्चंस जो हैं ये अभी बहुत मिलेंगे, बहुत मिलेंगे, फालतू क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे। उसको ईगो पर मत लेना, ईगो पर ना लें कि ये हमसे कैसे नहीं बनेगा, इसको बना के छोड़ेंगे, चाहे वो मैथ्स का हो, रीजनिंग का हो, किसी भी चीज का हो। क्योंकि एक क्वेश्चन के चक्कर में अगर आपने दिन भर बर्बाद कर दिया तो आपने चार सब्जेक्ट के जो चीजें पढ़ने वाले थे उसको बर्बाद कर दिया। तो प्लीज ये काम नहीं करिएगा। और कई ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो आपको फंसाने के लिए, आपका टाइम वेस्ट करने के लिए ऐसे ऐसे क्वेश्चंस ढूंढ ढूंढ के लाएंगे और आपको देंगे। तो प्लीज इन चीजों को आप छोड़ दीजिएगा। इसके अलावा सबसे जो इंपॉर्टेंट काम जो करें, अब हम बात करेंगे जो करें, डू. सबसे पहले एक टेस्ट रोज लगाएं, एक टेस्ट रोज लगाएं, ठीक है, एक टेस्ट आप रोज लगाएं। और मान लीजिए जो क्वेश्चंस नहीं बन पाए, जो क्वेश्चंस आपसे नहीं बन पाए, आप कोई भी टेस्ट लगाएंगे उसका सॉल्यूशन दिया रहता है, उसके सॉल्यूशन को देख के समझें, उससे भी नहीं बनता तब आप किसी ग्रुप का सहारा लें, ठीक। तो पहला काम आपको यह करना है। दूसरा काम आपको यह करना है सबसे इंपॉर्टेंट कि पीवाईपी को एकदम देख जाओ, हंड्रेड परसेंट देखो, है ना, हंड्रेड परसेंट देखो। इसके बाद आप थ्योरी पूरी तरीके से कर लीजिए। अगर आप थ्योरी नहीं करेंगे ना तो थ्योरी, अगर मान लीजिए कि हम लोगों को कोई चीज डेप्थ में नहीं पता है और ऊपर ऊपर पता है, थोड़ा सा भी क्वेश्चन ट्विस्ट करेगा तो हम पागल हो जाएंगे, फिर घूम जाएंगे, फिर हमसे वो बनेगा नहीं। तो हम लोगों को आराम आराम से ये भी कर लेना है, थ्योरी भी जरूर करिए सारे सब्जेक्ट का, मतलब इसको रिवाइज करने का अब वक्त है। एक्चुअली इसको थ्योरी को भी पढ़ने के लिए मतलब क्रैश कोर्स टाइप का पढ़ना पड़ेगा, है कि नहीं। पूरा डिटेल में डेप्थ में जाएंगे तब तो फिर समय लग जाएगा बहुत ज्यादा। टेस्ट दे रहे हैं, पीवाईपी हंड्रेड परसेंट देख रहे हैं, थ्योरी देख पा रहे हैं, आप अपने स्वास्थ्य पर एकदम हंड्रेड परसेंट ध्यान दीजिए। हेल्थ को बिल्कुल भी मतलब दरकिनार नहीं करिएगा, हेल्थ पर फोकस जरूर करिए। मतलब आप ये समझ लीजिए ना कि एक टेस्ट लगाएंगे हम 90 मिनट्स का, ठीक है, और पीवाईपी देखेंगे हम, तो कुल मिलाकर अगर हम दिन रात 24 घंटे में सब कुछ यूट्यूब छोड़, यूट्यूब देखते हुए, टेलीग्राम देखते हुए, सेल्फ स्टडी, अगर हम सेल्फ स्टडी ठीक है, अगर हम सेल्फ स्टडी अगर कर गए, मान के चलिए कि बहुत तो नहीं, चार से छह घंटे का, चार से छह घंटे का, तो भैया कैसे नहीं एग्जाम निकलेगा, हंड्रेड परसेंट एग्जाम निकलेगा। दुनिया का कोई ताकत आपका एग्जाम निकलने से रोक नहीं सकता है, ठीक है। यहां पर यह काम आप जरूर करें। ntpc में आपने गलती क्या करी, जो भी बच्चे ने एग्जाम दिया है, आप सोचे अरे एग्जाम डेट आ जाएगा ना तब पढ़ेंगे, तो दस दिन में क्या तीर मार लेंगे हम, दस दिन में कैसे हो जाएगा सब कुछ। ये गलती नहीं करिए, बात समझ रहे हैं, ये गलती नहीं करिए। और अपने डॉक्यूमेंट्स को प्लीज अरेंज करके रखें जो आप एग्जाम देने जाएंगे उस समय के लिए, ठीक है ना। और आप नियमित रूप से जब चीजों को करने लगते हैं और जब आपका एग्जाम डेट आ जाएगा, एग्जाम सिटी पता चल जाएगा, तो आप फिर परेशान दूसरे दूसरे चीजों में होने लगेंगे। टिकट करवाना है, आपको वहां पहुंचना है, वहां रुकना है, फिर एग्जाम देना, फिर आपका दिमाग और भागने लगता है। अभी आपके पास एक ही है, पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, तो इन चीजों पर फोकस करें। मेरी बात को समझ पा रहे हैं आप? किसी भी फालतू आर्गुमेंट में ना उलझें, ठीक। अब क्या नहीं करना है ये हम बता देते हैं। डोंट डोंट डू में हम बता देते हैं। सबसे पहला तो किसी भी फालतू चीज में अपना एनर्जी वेस्ट नहीं करिए, एनर्जी बचाइए, एनर्जी जो है अपना वो वेस्ट ना करें। एनर्जी वेस्ट करने का मतलब कोई भी आर्गुमेंट में नहीं पड़िए, जहां पर नहीं जाना है वहां जाकर अपने आप को थकाइए नहीं, क्योंकि आप थके रहेंगे, आपका मन नहीं करेगा पढ़ने का। मान लीजिए किसी ऐसे शादी में जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, दोस्त के भाई के दोस्त की शादी है, ठीक, अब उसमें आपको नहीं जाना है तो भी चलेगा, लेकिन आप गए खूब नाचे, आने के बाद देह हाथ दर्द कर रहा है, आप क्या पढ़ेंगे, फिर एक दो दिन बर्बाद हो गया। तो प्लीज एनर्जी वेस्ट नहीं करिए। नंबर टू चीज मैंने बताया, किसी भी क्वेश्चंस को ईगो पे ना लें। नंबर टू आप समझ गए। नंबर थ्री चीज अगर हम बोलें, आपको वही चीज पढ़ना चाहिए जो आपके एग्जाम में आना है। अब आप group d का एग्जाम देने जा रहे हैं, आप अब बैंक पीओ का क्वेश्चन मत बनाने लगिए, क्योंकि आपको उससे कोई मतलब नहीं है। दोनों का अलग अलग सिचुएशन होता है, अलग अलग दायरा होता है। बात को समझ पा रहे हैं? तो इन चीजों को बिल्कुल ना करें। आप फोकस बस इतना रखें कि हमारा जो अगला साठ से सत्तर दिन है वो जिंदगी का सबसे अनमोल दिन है, और हम आखिरी बार पढ़ रहे हैं और आखिरी बार एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि हमारा सरकारी नौकरी हो जाएगा, उसके बाद हम जो है अपना आराम से नौकरी करेंगे, पैसा आएगा, अपने आप को खुशी देंगे, परिवार को खुशी देंगे, ठीक है। ये अगर काम कर गए, कोई आपको सरकारी नौकरी पाने से रोक नहीं सकता है। अपने सपनों को किसी से शेयर नहीं कीजिए, सपनों को अपने आप तक संभाले रखिए। जब प्रूफ हो जाएगा कि आप जॉब कर चुके हैं, ज्वाइन कर चुके हैं, तो दुनिया को खुद पता चल जाएगा, ढिंडोरा पीटने की जरूरत नहीं है। बात समझ रहे हो? मेरा एग्जाम तो बहुत अच्छा गया है, हम जो है एकदम निकालिए लेंगे, कुछ नहीं बोलना है, नॉर्मल रहना है। अरे देखेंगे, ठीक है, मतलब किसी तरह से टाल देना है बातों को सामने वाले के, इन चीजों पर फोकस रखें, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं बात समझ में आ गया होगा। बाकी हम आपके साथ हैं, क्लासेस लगातार करवा ही रहे हैं। आप लोगों के लिए एक टेलीग्राम बना दिया गया है हितेश मिश्रा ऑफिशियल, आप लोग इसको ज्वाइन जरूर कर लें, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। सारा पीडीएफ, डायरेक्ट लिंक, ये सब कुछ मिलेगा। आठ दिसंबर से ssc कैटेगरी में नया बैच शुरू हुआ है। अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं जबरदस्त तरीके से और भी बेहतरीन तरीके से और अच्छे तरीके से, आप एक बार यहां पर आ सकते हैं हितेश वन जीरो के साथ, ये सारा फायदा आपको मिलेगा, है ना। बिफोर कोड ये फीस है, लेकिन हितेश वन जीरो के साथ जब जुड़ेंगे तो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट आपको मिल ही रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। Ask a Doubt फैसिलिटी है, रेज हैंड मतलब पढ़ते पढ़ते कोई डाउट हो गया, एडुकेटर से आपने बात कर लिया, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हितेश मिश्रा मेरा नाम है, Unacademy पर हमें फॉलो जरूर कर लें मस्त तरीके से। ssc कॉम्बैट में जरूर भाग लें, जीके करंट अफेयर्स, ये आप बारह दिसंबर को बारह बजे, ये इसलिए भाग लीजिएगा हितेश वन जीरो के साथ, ये आपको जरूर भाग लेना चाहिए। इनरोल कर लीजिए जाके ssc कैटेगरी में, क्योंकि जीके करंट अफेयर के पचास क्वेश्चंस बनाने हैं चालीस मिनट में, आपको पता चल जाएगा, बहुत चीज सीखेंगे और उसका एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा। और अगर रैंक कर गए तो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट तो है ही है। यहां पर अगर हम देखें, ये टेस्ट सीरीज भी आपको मिल रहा है। बाकी इन दो टाइमों पर हमारा यूट्यूब पर क्लास है, जरूर देखा करें डेली। यहां पर जो है wifistudy पर डेली साढ़े छह बजे थ्योरी करवा रहे हैं हम, तो इसमें आप जरूर आया करें। बाकी हम क्या देख पा रहे हैं, इन टाइमों पर Unacademy पर हमारा क्लास होता है, आप जरूर इंजॉय किया करें। और रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन है ही, तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अच्छा लगा, हमारी बातें अच्छी लगी तो आप हमें जरूर बतलाइएगा कि आपके लिए ये कैसा रहा सेशन और हमने जो फील किया आपके साथ शेयर की। प्लीज गलती ना दोहराइए, जिंदगी में आगे बढ़िए और ये अंतिम बार एग्जाम देके नौकरी ले लीजिए। जो आपके अंदर सपने हैं, जो अपने घर वालों के आंखों, आंखों में सपने हैं, उसको पूरा कीजिए। सभी को प्रणाम, जय हिंद, हम होंगे कामयाब। और आज बहुत सारा सेशन है, उसको भी एंजॉय कीजिएगा हमारे साथ। और जब भी सब्सक्रिप्शन लें हितेश वन जीरो के साथ लें। सभी को प्रणाम, all the best, best of luck. अब की बार railway पार, ठीक है ना। चलो, थैंक यू।